सौरव ने और उनकी प्रफैल की लिंक मतलब टेलिग्राम की प्रफैल की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी आप लोग उनका एक्सेंडेड यूई का जो ग्रूप है उसको भी जॉइन कर सकते हैं एंड हुज शाउट आट तो सौरव जिन्होंने इस रोम को हमारे वालेट के लिए पोर्ट कर रहा है इसमें मिल जाता है आपको Android 10 एंड यहाँ पर आपको Security Patch मिल जाता है 5 December का एंड करनल मिल जाता है पिक्सल प्लस बैटनिटीव जो की सही है मदब करनल इतना अच्छा कोई बैटरी बैकप नहीं है आप लोग क्रिमसें करनल को यूज सकते हैं पिक्सल प्लस की जगह यूज स्लेश क्रिमसन इसका जो बिल्ड एट है वह 9th January का सो बिल्ड इट इसकी लेटेस्ट ही है इस रोम में जो डिफरेंट है पाकी AOSP रोम से वह इसका UI चृबक साथ बरात ऋंध खेशाल क्राइब है कमा में और लोग किसैने elohe सब्सक्राइब को अधनी के लिवातल नहीं सा कबिला कशना है अब शीष न्येक्स यहीं पीक में आप करने आप लोग के इताल ऊक्राइब में वाइफाई में हाँ पर कोई भी इशू नहीं है and mobile networks भी काफी अच्छे ज़वाइब कर रहे है there is no issue mobile networks और बस इसमें एक issue मेरे को लगी वो है calling issue वो मुझे कल आ रहे थी आज नहीं है maybe some network issue हो सकता है बाकी इसमें calling का issue ये था कि आवाज जो है वो cut cut के आ रही थी जो सामने वाला बंदा था उसको ठीक से जा रही थी बट हमें ठीक से नहीं आ रही थी उसकी आवाज so maybe some issues with the room और network वो आप लोग consider कर लेना and यहाँ पर आप लोग Bluetooth वगरा working है कोई issue नहीं है Bluetooth में and यहाँ पर अगर configuration section में जाएं तो यहाँ पर आपको कुछ customization मिल जाती है like आपको icons वगर add कर सकते है status bar में navigation bar में कुछ options मिल जाते है double tap to sleep, double tap to sleep दो दो बार, नहीं अच्छा हाँ, एक तो phone में और एक status bar में, okay so, यहाँ पर दो अलग अलग चीज़ है and यहाँ पर आपको battery charging light को भी आप enable कर सकते है वो जो यहाँ पर on होती है नीचे bottom पर तो वो आप लोग tweak कर सकते है यहाँ पर and यहाँ पर आपको ambient light देखने को मिल जाएगी मतलब edge lighting जो होती है वो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाएगी so, आप लोग इसको on कर सकते है जब भी आपके phone में कोई notification वगर आएगी तो आपको add lighting जो हो जाएगी आप इसका color वगरा change कर सकते हैं बस यहाँ पर customization कुछ इतनी customization मिलती है अगर आपको ज्यादा customization नहीं है बढ़ ठीक है जितनी normal use में चाहिए होती है उतनी आपको मिल रही है अगर आपको ज्यादा customization चाहिए तो आप लोग INOS या फिर Durfresh या फिर Evolution X को try कर सकते हैं okay so, मेरी hopefully मेरी खुद की custom ROM भी जल्दी आएगी हमारे wallet के लिए उस पर भी वीडियो आएगी and यहाँ पर अगर battery की बात करें तो यहाँ पर battery जो आप लोग battery का usage जो है वो देख सकते है 17% है battery यहाँ पर आप लोग battery का usage वो है वो देख सकते हैं यहाँ पर battery कुछ apps इस तरीके से use करे गए हैं तो मतलब battery backup इसमें आपको 9 घंटे के around मिल जाएगा साथ मतलब 8 यह 9 घंटे के around अगर PUBG वगर खेलेंगे तो battery backup obviously बात है जल्डी train होती है battery उसमें तो वो ध्यान लखना है आपको और display section में आपको सर्फ यह option मिल लाता है style से wallpaper, dark theme और यहां पर आप लोग phone size screen lock screen display वगर को change कर सकते हैं यहां पर sounds में basic ano 10 के basic sounds में जाते हैं security में जाए तो fingerprint जो है working है let's test it के working है या नहीं यहां पर only shape दी है हमने अपनी और यहां पर wifi मतलब phone on हो चुका है and smart lock में अगर जाके देखें तो क्या के मिलता है इसमें तो यहां पर smart lock में आपको कुछ ही है feature मिल जाते हैं face unlock इसमें नहीं मिलता है जब तक N10 MIUI का नहीं आएगा पता नहीं यार कब आएगा मुझे लिगता आप आएगा क्योंकि अपने note 7 के लिए तो आ चुका है redmi note 8 pro के लिए भी आ चुका है so अपने पस note 7 pro के लिए नहीं आया sad life and यहां पर आप लोग g apps flash मिल जाते हैं आपको g apps आपको अलग से कनीतरोत नहीं है अपने google account से login करिए and you are ready good to go and basic वही options system में मिल जाते है basic room काफी smooth है speedy are खुद देख लो आपने साथ से जच जच कर सकते हो कि कैसी speed आपको इसमें देखने को मिल रही है and yeah आप लोग हमारा जो group है tag drops का आप लोग उसको भी join कर सकते हैं यह जो हमारा group है आप लोग उसको join कर सकते हैं यहां पर आपको custom rooms related जो भी नहीं निक custom rooms आईगे उनसे related अपडेट्स यहां पर आपको देखने को मिलते रहेंगे and yeah अगर आप लोग hacking वगर में believe रखते हैं तो आप लोग मेरा जो चैनल है दूसरा Electron Labs आप उसको join कर सकते हैं अपने android में तो यह मैंने कुछ scripts वगरा बनाई हुई है जो आप लोग use कर सकते हैं so आप लोग for more check description and telegram groups and yeah इस ROM को आप लोग use कर सकते है daily driver की तरह क्योंकि मलब as a daily driver तो मैं नहीं कहूंगा क्योंकि यह इसका first build है so आप लोग बस अगर आपको try करनी है और अगर आपको यह ROM सही लगती है तो आप लोग use कर सकते हैं मैंने इसका UI आपको पता ही दिया बाकि ROM दे सोड़ा different है and देखने में भी काफी beautiful लगता है इसका UI and yeah that's pretty much it और अगर आप लोग को यह वीडियो पसंद आई हो तो यार इस वीडियो को एक like देना and flash in process वही simple है phone को wipe करना है और उसके बाद ROM को flash करना है या फिर आप लोग fcrypt display यूज कर सकते हैं या फिर dm verify दोनों की link आपको हमारे wallet के जो group है tech drops का आपको उसमें मिल जाएंगी सारी चीज़े और अगर आप लोग महाँ पर join कर लीचे हमें और आपको हमाँ पर सारी चीज़े मिल जाएंगी जो भी आपको चाहिए एक ROM flash करते वाक्त लिंक आपको नीचे ही मिल जाएगी एंड basic आप लोग हमारा tech drops का जो आप लोग मेरा wall drops application को डाउड कर सकते हैं जो कि एक wallpaper application है जिसमें आपको बहुत सारे wallpaper collection मिल जाता है and yeah that was pretty much it I hope you liked it तो चैनल को subscribe कर दो यार bell दबा दो and yeah bye bye